हेलो गाईज क्या आले तो फटा फट से शुरू करते हैं कैपकट को अन कर लो ठीक है और देखो गाईज यह है मैंने इसमें ले लिया है सवांग अगर सब मैं कैपकट से ले रहा हूं ठीक है कैपकट में मिल जाते हैं और नो कॉपी राइट भी होता है अब देखो गाईज इसमें सबसे पहला आपको अनिमेशन देना है कॉम्बो में जाओ पैंडूलम 1 वाला सबसे पहले लेना ठीक है और पैंडूलम 1 वाला लेने के बाद अगली किलिप के अंदर आपको लेना है प अपने को लेना है और देखो या पर एकबार बरा बरा एक्दम के बरा या खी और वीडेशन अदर जाओ और तुम्हें न यहाँ पर मिल जाएगा औबलीग बलर यह मिलेगा ओपन mushroom कर दो इसमें पर जबड़े न दो कर दो इसे याँ हां यहां को ओने इसको और तुम्हे और देखो, आपको यह इतना लेना है, कि एक खतम होती है, और दूसरी शुरू होती है, उसके बीच में, अब्जेक्ट में all videos कर दो, की animation एक बीच में देदो, जिसमें blur 100 करना है, और अगले में जो है, आपको blur करना है 0, और शुरुआज में एक और की animation देकर blur करना है 0, ठीक ठीक है, into लेना है, तो इस तरीके से अपने graph देदी, आपको दो-दो हर एक जगह लगाना है, तीसरा copy करके आगे, paste करते रहो, बस, copy करो, और दो-दो हर जगह लगा दो, हर एक जो खतम होती है, clip और अगले शुरू होती है, उनके बीच में आपको यह लगाना है, यह वार से लेना है, और एक दम end तक आपको लेना है, ठीक है, अब फटा-फट से मैं आपको इसकी setting दिखा देता हूँगा, इसकी setting क्या रहेगी, intensity रहने तो इतनी ठीक है, twist से क्या है, कि गोल होता है, तो इसकी अपने को जर्वत नहीं है, speed आप चाओ तो बढ़ा सकते हो, ठीक है और उसके बाद new project को open करना है, new project के अंदर आपको बस वीडियो पे adjust में जाके तोड़ा शार्पन बढ़ा दो, ताकि quality बढ़ जाए, वैसे important नहीं है, main तो है अपना motion blur, ठीक है, motion blur आपको 100 करना है, और direction जो option है उसमें बहुत कर देना, ठीक है, और इसके बाद राइट कर यह सेव हो जाएगा, तो पूरा होने के बाद सेव कर लेना, और आपका वीडियो रेडी, okay दोस्तों मिलेंगे किसे नए वीडियो, bye bye दोस्तों, जै हिंच, जै वारत